चंबा के मौर्य शासक। चंबा राजवंश का पूर्व वंशज राजस्थान के चित्तौड़ से हिमाचल की ओर चला गया था। अंग्रेजी इतिहासकार कनिंघम को चंबा क्षेत्र की अपनी खोज यात्रा में गुप्त लिपि में चंबा के प्राचीन शासकों द्वारा उत्कीर्णित शिलालेख और बहुसंख्यक ताम्रपत्र मिले थे। इन शिलालेखों और ताम्रलेखों से चंबा राजवंश के इतिहास पर सुंदर प्रकाश पड़ता है। उक्त प्राप्त अभिलेखों से कनिंघम मानते हैं कि चंबा का राजवंश भारत के प्राचीन राजवंशों में सबसे प्राचीन राजवंश है। ईस्वी 550 के लगभग चंबा राज्य की स्थापना मानी जाती है। इस वंश की वंशावली बड़ी लंबी है, जो अभिलेखों और ताम्रलेखों के मिलान से सही सिद्ध होती है। वंशावली में इन्हें सूर्यवंशी और राम के पुत्र कुश का वंशज बताया गया है। चंबा राजवंश वालों का मानना है कि उनके पूर्वजों ने चित्तौड़ से आकर पहाड़ी भाग पर अपना राज्य स्थापित किया था। ईस्वी सन 550 में चित्तौड़ पर मौर्यों का राज्य था और ये लोग सूर्यवंशी थे। अतः ये स्पष्ट है कि चंबा राजवंश वाले सूर्यवंशी हैं और चित्तौड़ के सूर्यवंशी मौर्यों की ही एक शाखा हिम प्रदेश की ओर आई थी। इस वंश का प्रथम शासक मरु था, जिसने पहाड़ी भूभाग पर अपने राज्य की आधारशिला रखी थी। इसने भरमौर बसाकर उसे अपनी राजधानी बनाया। वृद्धावस्था में उसने अपने पुत्र जय स्तंभ को राज्य सौंपकर संन्यास ले लिया था। जय स्तंभ का चौथा वंशज आदित्य वर्मा था। इसका पुत्र दिवाकर विक्रम और उसका पुत्र मेषवर्मन था। यह भरमौर के शासकों में सर्वाधिक प्रतापी और वीर था। इसने अनेक इमारतों और देव मंदिरों का निर्माण करवाया था। उसके समय की प्राप्त विशाल मूर्तियां सर्वधातु की है। इन पर मेरुवर्मन का नाम उत्कर्णित है। मेरुवर्मन ने अपने राज्य का काफी विस्तार किया था। कनिंघम ने इसका शासन समय 680 से 700 ईस्वी माना है। इस वंश का 20वां राजा शाहिल वर्मन था। यह 920 ईस्वी में भी विद्यमान था। इसने लंबे समय तक राज्य किया था। शाहिल वर्मन के राज्य में एक बार 84 योगियों की एक मंडली आई थी। राजा ने उनकी श्रद्धापूर्वक सेवा भक्ति की। उनके वरदान से शाहिल वर्मन के 10 पुत्र और चंपावती नाम की एक कन्या का जन्म हुआ। शाहिल वर्मन ने रावी नदी की घाटी के नीचे का भाग और कतिपय छोटे छोटे राज्यों को जीता था। कुल्लू वालों और शाहिल वर्मन में 20 वर्ष तक युद्ध चला। इन युद्धों में योगी चरपटनाथ तथा राजा की एक रानी और राजकुमारी भी साथ रहती थी। राजकुमारी चंपावती की इच्छा और चरपटनाथ की सलाह से राजा ने चंपा को बसाया, जिसका कालांतर में चंबा नामकरण हो गया।
और भरमौर के स्थान पर इसे नवीन राजधानी का गौरव प्रदान किया गया था। राजा शाहिल की रानी नैना देवी योग सिद्ध नारी थी। चंबा क्षेत्र में उसका मंदिर है और उसकी देवी के रूप में पूजा होती है। राजा साहिल जैसा वीर था वैसा ही धार्मिक भी था। उसने विष्णु और लक्ष्मी नारायण के मंदिर भी बनवाए थे। इतिहासकार कनिंघम का कथन है कि शाहिल और गजनी के तुर्कों के बीच युद्ध हुआ था और उसमें तुर्क पराजित हुए थे। इस विजय से इसका यश सर्वत्र फैल गया था। ईस्वी 1040 के लगभग शालिवाहन वर्मन राजा हुआ। राजतरंगिणी में वर्णन है कि कश्मीर के राजा अनंतदेव ने चंबा के राजा शैला पर चढ़ाई की थी। कनिंघम शालिवाहन को ही शैला मानता है। इस युद्ध में चंबा की पराजय हुई थी। राजा अनंतदेव ने इसे पदच्युत कर इसके पुत्र सोमवर्मन को चंबा का शासक बनाया था। तदंतर चंबा की गद्दी पर कई राजा बैठे। ईस्वी 1175 में विजयवर्मन चंबा का शासक बना। यह बड़ा वीर और योग्य शासक हुआ। इसने कश्मीर और लद्दाख पर आक्रमण कर वहां से खूब धन लूटा और अपनी सैन्य शक्ति में वृद्धि की। प्रताप सिंह वर्मन 1559 में चंबा के राज सिंहासन पर बैठा। इसके और कांगड़ा के राजा के मध्य लड़ाई हुई थी। युद्ध में कांगड़ा की पराजय हुई। इस अभियान में प्रताप सिंह वर्मन को काफी खजाना प्राप्त हुआ था। प्रताप सिंह वर्मन के समय में दिल्ली में मुगल बादशाह अकबर था। अकबर ने पहाड़ी राज्यों को मुगल आधिपत्य में लेने के लिए सैनिक चढ़ाइयां की। परिणामत पर्वत भाग के अन्य कतिपय स्वतंत्र राज्यों की तरह प्रताप सिंह को भी मुगलों का आधिपत्य स्वीकार करना पड़ा था। प्रताप सिंह के पौत्र जनार्दन के और नूरपुर के राजा के बीच युद्ध हुआ। यह लड़ाई 12 वर्ष तक चलती रही। जनार्दन नूरपुर के राजा जगत सिंह के हाथ से मारा गया और चंबा पर नूरपुर के राजा का अधिकार हो गया था। राजा जनार्दन ने युद्ध काल में अपने पुत्र पृथ्वी सिंह को चंबा से बाहर भेज दिया था, इसलिए वह जीवित बचा रहा। पृथ्वी सिंह मंडी में रहकर बड़ा हुआ। ईस्वी सन 1641 में नूरपुर के राजा ने बादशाह शाहजहां के विरुद्ध विद्रोह कर दिया था। उसका दमन करने के लिए शाही सेना भेजी गई थी। इस सैन्य अभियान की सहायता में पृथ्वी सिंह भी शाही सेना के साथ हो गया था। जगत सिंह पराजित हो गया था। तब शहजादे मुराद बख्श ने पृथ्वी सिंह को चंबा वापस दे दिया। 1641 में पृथ्वी सिंह का उत्तराधिकारी उसका पुत्र छत्र सिंह हुआ। इसके शासनकाल में बादशाह औरंगजेब ने हिंदुओं के मंदिरों को ध्वस्त कर उनके स्थान पर मस्जिद बनवाने की आज्ञा प्रसारित की थी। छत्र सिंह ने इस आदेश को स्वीकार नहीं किया और चंबा के मंदिर बच गए। वह मंदिर आज भी सुरक्षित विद्यमान है। छत्र सिंह के पश्चात कई राजा चंबा के शासक हुए। ईस्वी सन 1764 में 9 वर्ष की अल्पावस्था में राज सिंह चंबा की राजगद्दी पर बैठा। इसकी नाबालगी में जम्मू का रणजीत देव शासन कार्य का संचालन करता था।
उसे दीवान के पद पर नियुक्त किया गया था। उससे प्रजा संतुष्ट नहीं थी और वह राजकोष का भी दुरुपयोग करता था। इसलिए वयस्क होते ही राज सिंह ने रणजीत देव को अपदस्थ कर बंदी खाने में डाल दिया था। एक बार राज सिंह कहीं अन्यत्र गया हुआ था। पीछे से रणजीत देव के समर्थकों ने उसे कारावास से मुक्त कर चंबा पर अधिकार कर लिया। इस पर राज सिंह ने सिखों की रामगढ़िया मिसल वालों को 1 लाख रुपया देकर सहायतार्थ बुलवाया और उनकी सहायता से जम्मू की सेना को राज्य सीमा से बाहर खदेड़ा। राज सिंह ने 1782 में वंशाली पर हमला कर उस पर अधिकार कर लिया। फिर उनसे 1 लाख रुपए सैन्य व्यय के लेकर वापस उन्हें लौटा दिया। तदंतर जैत सिंह और उसके बाद चरहट सिंह 6 वर्ष की अवस्था में चंबा का शासक बना। उसके बाल्यकाल में राज्य शासन उसकी माता देखती थी। इसकी गद्दी नशीनी के एक वर्ष बाद ही 1809 में पंजाब के राजा रणजीत सिंह ने चंबा पर आक्रमण कर दिया। उसे काफी धन देकर चंबा की रक्षा की गई, परंतु एक प्रकार से चंबा लाहौर के अधीनस्थ राज्य के रूप में बन गया था। चरहट सिंह की मृत्यु के समय 1844 में श्री सिंह सिर्फ 5 वर्ष का था। पंजाब के महाराजा रणजीत सिंह की मृत्यु के बाद पंजाब की हालत बिगड़ गई थी तथा प्रथम सिख युद्ध में अंग्रेजों ने सिखों को हरा दिया था। अब जम्मू का महाराजा गुलाब सिंह बड़ा ताकतवर हो गया था। वह चंबा को हजम कर जाना चाहता था। तब चंबा का स्वामी भक्त वजीर भागो सर हेनरी लॉरेंस के पास गया तथा सारी स्थिति से परिचित कराया। हेनरी लॉरेंस ने भादरवा का इलाका तो गुलाब सिंह को दिला दिया, परंतु चंबा राज्य को अंग्रेजों के संरक्षण में लेकर 6 अप्रैल 1848 को राजा श्री सिंह को सनद दे दी। इसके अनुसार चंबा को 12,000 रुपये सालाना अंग्रेजों को देना निश्चय हुआ। राजा श्री सिंह के कोई पुत्र नहीं था। इस पर उन्हीं के छोटे भाई गोपाल सिंह को 1870 में चंबा का राजा बनाया गया। राजा गोपाल सिंह के बाद में उनके बड़े पुत्र टीका श्याम सिंह चंबा के राजा बने। श्याम सिंह बड़े योग्य थे। इनके शासन में राज्य की बड़ी तरक्की हुई। इनकी शासन व्यवस्था बड़ी उत्तम थी, जिसकी प्रशंसा लॉर्ड कर्जन ने अपनी चंबा यात्रा के समय की थी। इन्होंने अपने छोटे भाई भूरी सिंह को वजीर बनाया था। कुछ वर्ष बाद इनकी तबीयत बड़ी खराब रहने लगी। इनके कोई पुत्र नहीं था, इसलिए अंग्रेज सरकार को लिखा कि मेरे भाई भूरी सिंह के पक्ष में एब्डिकेट करना चाहता हूँ, तो सरकार ने नहीं माना, परंतु बाद में इनके ज़्यादा जोर देने पर इसे स्वीकार कर लिया गया। सन 1904 में भूरी सिंह चंबा के राजा बनाए गए। भूरी सिंह का जन्म 1859 में हुआ था। दूसरे वर्ष 1905 में राजा श्याम सिंह का निधन हो गया। राजा भूरी सिंह बड़े योग्य शासक थे। इन्होंने राज्य बड़ी योग्यता से चलाया। जनता बड़ी सुखी थी। राज्य में सुधार तथा उन्नति के अनेक कार्य किए गए, जिससे जनता बड़ी प्रसन्न थी।
इनके दो पुत्र तथा दो पुत्रियां थीं। बड़े पुत्र टीका राम सिंह थे तथा छोटे केसरी सिंह। इनकी छोटी पुत्री कश्मीर के महाराजा हरि सिंह को ब्याही गई थी। इनकी मृत्यु 1919 में होने पर इनके बड़े पुत्र टीका राम सिंह चंबा के राजा हुए। राम सिंह ने अपने भाई केसरी सिंह को वजीर बनाया। 8 दिसंबर 1924 में राजा राम सिंह के पुत्र टीका लक्ष्मण सिंह का जन्म हुआ। राजा राम सिंह के भाई केसरी सिंह के दो पुत्र हैं। बड़े पुत्र गुलाब सिंह हैं, जिन्हें इतिहास का काफ़ी ज्ञान है, और दूसरे कुंवर शेर सिंह है। राजा राम सिंह के बाद में उनके पुत्र लक्ष्मण सिंह चंबा के राजा बने। राजा लक्ष्मण सिंह जी की रानी देवेंद्र कुमारी राजस्थान के प्रतापगढ़ की राजकुमारी है। यह हिमाचल प्रदेश से विधायिका रह चुकी है। इनके तीन पुत्र हैं। बड़े प्रेम सिंह जो अब राजा हैं, दूसरे हेम सिंह और छोटे ब्रजेंद्र सिंह हैं। इनकी पत्नी पिछली बार हिमाचल प्रदेश में विधायिका थी। चंबा राज्य का क्षेत्रफल 3216 वर्ग मील था। ब्रिटिश काल में चंबा शासकों को 11 तोपों के सलामी का सम्मान भी प्राप्त था। मौर्यों के अन्य राज्य। मौर्यों के मुख्य राज्य समाप्त हो जाने के बाद भी मौर्यों के कई अन्य राज्यों के वर्णन मिलते हैं। ये राज्य मौर्य साम्राज्य के समय उनकी ही जाति वालों को जागीर के रूप में दिए गए होंगे, जो कि उनके सामंत थे, या मुख्य राज्य के समाप्त होने पर उनका खानदान इधर उधर फैल गया था तथा कहीं कहीं उन्होंने छोटे छोटे राज्य स्थापित कर लिए थे। ईसा की 7वीं शताब्दी में एक मौर्यवंशी राजा पुराण वर्मा का उल्लेख मिलता है। इससे प्रतीत होता है कि मगध और उसके आसपास के प्रदेशों में 7वीं शताब्दी तक भी उनके राज्य विद्यमान थे। इसी प्रकार बम्बई गजेटियर में प्रकाशित कई लेखों से ईसा की 6ठी सदी से 8वीं सदी में कोंकण और पश्चिमी भारत में मौर्यवंशियों के राज्य होने के प्रमाण मिले हैं। 738 के कोटा के पास कंसवा के लेख में वहां के मौर्य शासक राजा धवल का वर्णन है। इससे प्रतीत होता है कि उस क्षेत्र में मौर्यों का राज्य था। वर्तमान शेखावाटी प्रदेश में लंबे समय से योधेयों का राज्य था। मौर्यों ने उन्हें पश्चिम की ओर धकेल कर वहां अपना राज्य स्थापित किया था, ऐसा उस प्रदेश में प्रचलित है। मरहटों में भी मौर्य हैं, जो अब मोरी कहलाते हैं। ये लोग महाराष्ट्र में हैं। वर्तमान में मौर्य उत्तर प्रदेश में मथुरा, आगरा, फतेहपुर सीकरी तथा मध्य प्रदेश के उज्जैन, इंदौर और निमाड़ जिलों में हैं। मौर्यों के गोत्रादि निम्न प्रकार से हैं। गोत्र गौतम, प्रवर 3 गौतम, वशिष्ठ, बार्हस्पत्य, वेद यजुर्वेद, शाखा वाजसनेयी, सूत्र पारस्कर ग्राह सूत्र, कुलदेव खांडेराव। शुभ कार्य में यह मोर के पंख भी रखते हैं।